लंबे समय से कॉंग्रेस पार्टी में दर्जनों दलाल टीकट बेचने, पद बेचने, डेलिगेट बेचने, संगठन बेचने, जमीनी अस्तर पर सक्रिय कार्ज करताओं की राजनीतिक हत्या करने के काम किया गया है, टीकट बेचा गया जिसके कारण कंडिडेट का जमानत ज इसादे हम लोग का मांग है कि अभिलम इन लोगों को जो पद्धारी बने हुए हैं जिनके कारण कॉंग्रेस दिनों दिन डैमेज होता जा रहा है और ये सब के पीछे बिहार कॉंग्रेस का परतमान परभारी भक्षरंदास परतमान अध्यक्ष मदन मोहंजा समेत समी कार्ज कारी अध्यक्ष और चुनाव अभियान समीती ने ये सारे लोग जो है पार्टी को निस्ता नाभूद कर दिये इन लोगों को पद्धमुक करके हुए बिहार कॉंग्रेस की जिमेवारी सेकेंड लाइनर कार्ज करताओं को सौपा जाए बिहार में विधान सभा उक्षरा मे कांगर्स की करारी हार के बाद पार्टी के अंदर काफकल है उभर कर सामने आ गया है पार्टी के प्रदेश अध्यक के खिलाफ भी विरोध के स्वर उटशने लगी हैं कांगर्स के प्रभारी बधक्त जिर्ण भार्दास का भी पूरजोर विरोध किया जा रहा है चिनाव परिणाम आने के साथ लगतार पार्टी के निताओं के खिलाफ पार्टी के कारिकरता परदर्शन कर रहे हैं। बुद्वार को भी सदाकत आश्रम इस्तित को प्रदेश कॉंग्रेस कारियाले के सामने कॉंग्रेस कारिकरताओं ने परदर्शन किया। लंबे समय से कॉंग्रेस पार्टी में दर्जनों दलाल जो टीकट बेचने, पद बेचने, डेलिगेट बेचने, संगठन बेचने और जमीनी अस्तर पर सक्रिय कार्जिकरताओं की राजनीतिक हत्या करने के काम किया गया है विगत दो बिलान सभाका के चुनाओ हुआ, इसमें टीकट बेचा गया, जिसके कारण कंडिटेट का जमानत जब्त हो गया और ये सब के पीछे बिहार कॉंग्रेस का परतमान परभारी भक्षरंदास, परतमान अध्यक्ष मदन मोहंजा, समीकार्जकारी अध्यक्ष और चुनाओ अभियान समीती में ये सारे लोग जो है पार्टी को निस्ता नाबूद कर दिये, जमीन अस्तर पर बूद का संगठ पंचाइद का संगठन, भलॉप का संगठन, जिला का संगठन, इन लोगों के कारण, ये लोग जो हमेशा से टिकट फद और डेलिगेट भेजने का काम करते रहे हैं, जमीनी अस्तर के काजकरताओं का उपेक्षा करने का काम किया जाता रहा है, जिसके कारण आज इस्थित हुआ, ये लोग लालू, नितीष और भाजपा का भी टीम है, इन लोगों का इस्तिफा हम लोग मांग रहे हैं, नैतिक्ता के अधार पर जो जमानत जब्त हुई है, उसको देखते हुए, ये लोग अभिलाम इस्तिफा दे, और आपके माध्यम से, अपने आला कमान आधर हैं, सोनिया जी, राहुल जी, त्रियंका जी से मांग आज हम लोग कर रहे हैं, पूरे बिहार के जमिनी अस्तर के कॉंग्रेसी कार्ज करताओं में आक्रोस है, हम लोग का मांग है, कि अभिलाम इन लोगों को जो पदधारी बने हुए हैं, जिनके कारण कॉंग्रेस दिनों 25 में, कॉंग्रेस फिर से अपने जमीनी कार्ज करताओं के बदावलत, आम जनता में, गाओं गरीब किसानों के बीच में, जा करके कॉंग्रेस को हम लोग मजबूत करना चाहते हैं, जो इन दलालों के कारण, लंबे समय से कॉंग्रेस देमेज होता रहा है, इसी को लेकर कर करके हम लोग का मांग है कि अबिलाम इन लोग को पाद मुख पिया जाएं